नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। हमारे जो भी व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, हमेशा खुश रहें, सुखी रहें, संपन्न रहें। दोस्तों, जो भी कॉल्स मैंने उठाए, ज्यादातर कॉल्स उन लोगों के आए जो नेगेटिविटी को लेकर के परेशान है। हमारे ढेरों सब्सक्राइबर्स नेगेटिविटी को लेकर के बहुत परेशान है। नेगेटिविटी चीज ही ऐसी होती है दोस्तों, यदि आपकी लाइफ में आ गई तो आपकी लाइफ बर्बाद हो जाती है। चाहे आपकी सोच में आ जाए, आपके शरीर में आ जाए, आपके घर में आ जाए, नेगेटिविटी यदि आपकी लाइफ में है, आपका बसा बसाया घर उजड़ जाता है। घर के अंदर बच्चे बीमार रहने लग जाते हैं, जो बुजुर्ग है वे भी बीमार रहेंगे, जो जिनकी एज अच्छी खासी है, जो जवान है वे भी हमेशा आलस में रहेंगे, चिड़चिड़ापन सबके दिमाग पर छा जाता है। परिवार के मेंबर्स एक दूसरे को छोड़ करके जाने लग जाते हैं, उनके बीच में प्रेम खत्म हो जाता है। खूब उन्हें पता होता है कि ये जो हम कर रहे हैं गलत है, उसके बावजूद भी वे अपने दिमाग को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और गलतियों पर गलतियां करते ही जाते हैं। नेगेटिविटी दोस्तों बहुत तरीके से आती है। कितनी बार ऐसा होता है कि परिवार के ही मेंबर्स नेगेटिविटी भेज रहे होते हैं, कई बार आपके छुपे हुए जो शत्रु हैं वे नेगेटिविटी को भेज रहे होते हैं। तो नेगेटिविटी किसी भी तरीके से आए। कितनी बार जब आप बाहर से कहीं से आ रहे हैं तो आपके साथ नेगेटिविटी आ गई होती है आपके घर में। जैसे आपके बाल खुले हैं जो लेडीज से, तो कहीं आपने बाहर कोई व्हाइट कलर की मीठी चीज खाई है तो वहां से भी आपके साथ आ सकती है। बाहर आपने खड़े होकर कोई चीज खाई पी है जो किसी चीज जिससे कोई चीज अटैच्ड रही हो पहले, तो भी नेगेटिविटी आपके साथ आ जाती है घर में। तो ऐसी नेगेटिविटी भी आपको परेशान कर देती है। लेकिन जो नेगेटिविटी इस तरीके से आ जाती है वे बहुत जल्दी निकल जाती है। लेकिन वो चीजें जो किसी के द्वारा भेजी गई होती है वो कुछ लंबा समय परेशान करती है यदि उनका उचित उपचार न किया जाए। क्योंकि ये ऐसी चीजें होती है जहां भेजने वाला उसको सतत बल देता रहता है, जिसके लिए ये आपके घर में उटपटांग काम करती है। तो आज एक छोटा सा उपाय बताती हूँ। तो ये इस उपाय को यदि आप करेंगे तो कोई भी जैसे नेगेटिविटी है आपके साथ आई है या आप पर किसी ने किया हो, किसी का करा कराया हो, वो भी दूर हो जाएगा। और शनि से जुड़ी हुई यदि कोई प्रॉब्लम है तो उससे भी आपको राहत मिल जाएगी। ये उपाय आप शनिवार के दिन करें, ठीक है। और आप यदि आप सच में नेगेटिविटी के अंडर में है तो आप इसे हर शनिवार करना शुरू कर दें। नेगेटिविटी अपने आप आपके घर से चली जाएगी। आपको दोस्तों क्या करना है, लहसुन लेना है।
लहसुन आप ले लें 3 या 5 और लाल मिर्च ले लें, सूखी लाल मिर्च, वो आपको 2 लेनी है। लहसुन आप 3 ले या 5 लें और थोड़ी सी आपको काली सरसों लेनी है। तीनों ही चीजों को आप ले लें, ले करके पूरे घर में घुमाएं और घर के प्रत्येक मेंबर के ऊपर से 7-7 बार उसे उबार लें। और किसी भी चीज में आप उसे रखें, गाय का उपला जला दें या फिर कोई भी चीज आप जला दें और उस आग में आप उसे डाल दें। Not necessary कि गाय का उपला ही हो, गाय का हो, भैंस का हो या कोई भी जैसे लकड़ी वगैरह हो, कोलसा हो आपके घर में, मतलब सिर्फ अग्नि होनी चाहिए। इसमें ये जरूरी नहीं कि अग्नि इस चीज की ही हो, सिर्फ अग्नि होनी चाहिए। अग्नि जलाएं और उसमें इस चीज को डाल करके जला दें। लेकिन जलाना है आपको घर से बाहर, घर से बाहर आपको जलाना है, घर के अंदर नहीं जलाना है, ठीक है। यदि आपके घर के बाहर, क्योंकि ऐसे मैंने जो काफी उपाय बताए हैं तो उसमें कुछ लोग लिख रहे हैं कि हम फ्लैट में रहते हैं तो आमने सामने मकान है तो हम घर के बाहर नहीं जला सकते। तो आप एक काम करें, जो लोग फ्लैट में रह रहे हैं और जिनके बिल्कुल सामने मकान हो, वे लोग इन चीजों का उतारा कर ले, ले करके नीचे उतर जाएं और कहीं पर भी जहाँ निर्जन जगह हो वहां जाकर के जला दे, चौराहे पर जला दे। अभी दोस्तों मैंने काफी जगह पर देखा, जब से कोरोना आया काफी लोगों ने दोस्तों घर में उतारे एवरीडे करने शुरू कर दिए। आप पूजा पाठ करते हैं वो बराबर है, आपको दवाइयां लेनी है, सारे नियम पालने हैं, वो सब भी बराबर है। लेकिन दोस्तों नेगेटिविटी को दूर करने के लिए कुछ ऐसे जो छोटे मोटे टोने टोटके होते हैं उन्हें भी करते रहना चाहिए। ऐसा करने से नेगेटिविटी हमेशा आपके घर से बाहर रहती है। मेरा अभी ज्यादातर जब मैं बाहर निकलती हूँ तब मैं देखती हूँ कि शाम के समय, संध्या समय, स्पेशली संडे के दिन संध्या समय 4-5 घर के आगे तो एक घर ऐसा होगा ही जहाँ कुछ भी मतलब थोड़ा सा कूड़ा करकट जैसा जल रहा है और उसमें कोई ना कोई चीज डाल दी जाती है, जो घर से उतार करके लाते हैं, कोई नींबू लेकर के आते हैं, कोई कुछ, लेकिन उतारे बहुत लोग कर रहे हैं। तो इस टाइप के जो उतारे हैं, यदि आप फ्लैट में रहते नहीं कर पा रहे हैं तो आप घर से बाहर कहीं निर्जन जगह पर चले जाएं, या निर्जन जगह ना भी हो, किसी का पैर ना पड़े, आप कहीं बाहर जाकर के भी उसे आप जला सकते हैं। तो आप शनिवार शनिवार इस क्रिया को करना शुरू कर दें, आपकी लाइफ से नेगेटिविटी चली जाएगी। और जब आप इस चीज को लेकर घर से निकलते हैं तब हमेशा आप बोल दें जो भी नेगेटिविटी है कि मेरे साथ चल, ठीक है, और बाहर जाकर के आप उसे जला दें। जब आप उसे जला देते हैं तब आपको यही कहना है कि मेरे साथ वापस मत आना। जब आप चौखट से बाहर उसको जलाते हैं तब भी आपको यही कहना है कि चल बाहर निकल, और बाहर जाकर के आप उस चीज को जला दें। जला करके अपने ऊपर थोड़ा सा पानी छांट लें, फिर आप अंदर आए, ठीक है। चौखट के बाहर कहीं भी जला दें।
किसी का पैर, आपके घर के व्यक्ति का पैर उसके ऊपर ना पड़े, बस इतना ध्यान रखें। कैसे भी नेगेटिविटी होगी आपके घर से चली जाएगी। कोई छोटा मोटा रोक दोक होगा, नजर होगी किसी की तो भी चली जाएगी। किसी की हाय बद्दुआ लगी होगी घर में तो भी चली जाएगी। करने के लायक उपाय है, करते रहें, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।